ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam canto दूसरा पहला अध्याय और श्लोक संख्या आठ। तो चर्चा चल रही है शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को भागवतम शुरू करने वाले हैं, लेकिन हमने तो भागवतम काफ़ी पहले शुरू कर दी है, क्योंकि शुकदेव गोस्वामी और परीक्षित महाराज की भागवतम तो अब शुरू होगी। शौनक हम्म, ऋषि को जो बताई गई सुत गोस्वामी द्वारा, वो भागवत हमने पहले ही चालू कर दी थी, छह महीने पहले। <laughs> हाँ, लेकिन अभी इन दोनों की वार्तालाप चालू हो रही है और इसमें वो पहले कुछ ग्राउंड वर्क कर रहे हैं, मूड सेटिंग कर रहे हैं, जो हमने अभी अभी डिस्कस किया। हम जो डिस्कस करते हैं कि किसी चैप्टर को पढ़ने से पहले उसका पता होना चाहिए कि what is the end result, हम क्या पढ़ाएंगे इसमें, आपको पर्पस क्या है। तो शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज के सामने पहले पर्पस को सेट कर रहे हैं ताकि उसी भाव से सुना जाए। इदं भागवतम नाम पुराणम ब्रह्म संहितम अधीतवान द्वापरादो पितुद्वैपायनात् अहम। द्वापर युग के अंत में अपने पिता श्रील द्वैपायन व्यासदेव से मैंने श्रीमद् भागवत नाम के इस महान वैदिक साहित्य से के अनुपूरक ग्रंथ का अध्ययन किया, जो समस्त वेदों के तुल्य है। यानी कि सारे वेद एक तरफ रख दिए जाएं और श्रीमद् भागवतम एक तरफ रख दी जाए, सारे वेदों का निचोड़ इसके अंदर हमें मिलता है। और जैसा हमने सुना कि निचोड़ ही तो सब कुछ है, आपने इतनी नॉलेज ले ली, इतनी नॉलेज ले ली, लेकिन निचोड़ आपको अभी नहीं पता है। हुँ? तो श्रीमद् भागवत वो निचोड़ है जो बहुत क्लियरली बताती है कि भगवान कौन है और भगवान की सेवा कैसे करनी है। तो यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट जिक्र चल रहा है। शुकदेव गोस्वामी बता रहे हैं कि मैंने ये भागवतम किससे सुनी। इसका मतलब ऐसा नहीं है शुकदेव गोस्वामी कहें कि जी मेरे को तो एक ज्ञान हृदय में प्रकाशित हो गया था, हुँ? अपने आप ही हो गया था। कई लोग बोलते हैं ना कि आप इस मुकाम तक कैसे पहुंचे, पहुंच गया, मैंने मेहनत करी। हाँ नहीं, कोई तो होगा आपके जीवन में, कई बार ऐसा होता है, हमने देखा कोई तो होगा, नहीं नहीं मेरे अंदर बचपन से ही वो स्पार्क था, स्पार्क, और मेरे अंदर था ये, आ, किसी का नाम नहीं लेंगे, मेरे जीवन में ये मेरे गुरु आए या इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट लोग आए जिन्होंने मेरी मदद करी, नो नेम्स। यहाँ पर शुकदेव गोस्वामी स्टार्ट करते हैं, इससे पहले ही बता रहे हैं कि देखो जी, ये मैंने जो एक ज्ञान प्राप्त किया मैंने अपने गुरु से प्राप्त किया। ऐसा नहीं है कि मुझे अचानक से भगवान ने अवतरित करके संसार में भेज दिया। तो मैंने भी गुरु से प्राप्त किया। मेरे गुरु कौन है? मेरे गुरु बने मेरे पिता द्वैपायन व व्यासदेव, उनसे मैंने ये अमूल्य ग्रंथ सुना।
यद्यपि शुकदेव गोस्वामी जन्मजात मुक्त आत्मा थे, हम जानते हैं, हम जानते हैं कैसे शुकदेव गोस्वामी अपनी माँ के गर्भ से बाहर नहीं आ रहे थे। हुँ? कितने साल बीत गए थे, बारह चौदह साल बीतने के बाद भी उन्होंने कहा मैं बाहर नहीं आऊंगा। व्यासदेव ने बोला क्यों नहीं आओगे? उन्होंने बोला क्योंकि मैं बाहर आ गया अगर तो इस माया में फंस जाऊंगा, इसलिए मैं पैदा ही नहीं होऊंगा। हम्म, तो व्यासदेव ने उनको प्रॉमिस किया, आई प्रॉमिस यू, आप बाहर आइए, माया आपका कुछ नहीं बिगाड़ेगी। हम्म, व्यासदेव साक्षात भगवान थे। इस प्रॉमिस के बाद वो संसार ऐसा मुक्त आत्मा, हम्म, भागवतम नहीं पढ़ते थे वो, जन्मजात मुक्त आत्मा थे, किंतु फिर भी जब उन्होंने अपने पिता से Srimad Bhagavatam का अध्ययन किया, तो उनका पूरा जीवन बदल गया और वो एक तरह से ऐसे भक्त बन गए जो हमेशा भागवतम को का उच्चारण कर रहे हैं, जो अभी हम सुनेंगे, जिन्होंने भगवान को प्राप्त किया केवल केवल कीर्तन द्वारा, यानी कि भगवान की कीर्ति का गान गान करके, कीर्ति का गान, यशोगान, गुणगान पूरे भागवतम में उन्होंने परीक्षित महाराज के सामने किया। तो वो बता रहे हैं कैसे मैंने ये अपने पिताजी से इसको सुना, और फिर बोलते हैं परिनिष्ठितः अपि निर्गुण्य उत्तम श्लोक लीलया गृहीत चेता राजर्षि आख्यानम यत अधीतवान। हे राजर्षि, हे राजाओं में ऋषि, मैं दृढ़तापूर्वक अध्यात्म में पूर्ण रूप से स्थित था। हम्म, अपनी स्थिति बता रहे हैं, जैसा अभी अभी हमने सुना उनके बारे में, वो टोटली फिक्स्ड है, वो संसार से पहले से ही डिटैच थे। सोचिए, हमें तो डिटैचमेंट करने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितना ज्ञान लेना पड़ता है, तपस्या करनी पड़ती है, तब प्यूरिफाई होकर हम डिटैच होते हैं। परीक्षित महाराज पहले से ही डिटैच थे और आध्यात्म में पूरी तरह स्थित थे। लेकिन बता रहे हैं, जब मैं उन भगवान की लीलाओं के वर्णन के प्रति आकृष्ट हुआ जिनका वर्णन उत्तम श्लोक द्वारा किया जाता है, तो भी मैं भगवान की लीलाओं के प्रति आकृष्ट हो गया। ध्यान ध्यान रखिए, हम्म? ये एक ऐसे व्यक्ति की कहानी, ऐसे व्यक्ति के बारे में बताया जा रहा है जो टोटली डिटैच्ड है। हम्म, इतना डिटैच्ड है कि उसको जीवन, जैसे हमने सुना था कि जब शुकदेव गोस्वामी आ रहे थे तो उनको देख के लग ही नहीं रहा था ये कौन से आश्रम का व्यक्ति है, चाहे हाँ, ब्रह्मचारी है, गृहस्थ है, वानप्रस्थ है, सन्यासी है, कौन है ये, नो आइडिया। यानी कि इन सारे वर्णों से, आश्रमों से वो ऊपर थे। ऐसा व्यक्ति क्या किसी गुड्डे गुड़ियों की कहानी से अट्रैक्ट हो सकता है? जैसे हम लोगों के सामने आज भी अगर हाँ कुछ कार्टून चला दिया जाए, टॉम एंड जेरी चला दिया जाए, तो हम लोग भी बच्चे बन के देख के हंसने लग जाएंगे, पुराने दिन हमें याद आ जाएंगे। हम्म, हमारे पुराने भाई बहन जो टॉम एंड जेरी को जानते हैं, आजकल के बच्चे भी अपने हिसाब से उस चीज़ को, है ना, वो जैसी हमारे सामने वो मूवी चला दी जाए धर्मेंद्र की, अमिताभ बच्चन की, तो हम कहा वाह वाह क्या दिन थे, वाह वाह मज़ा आ गया। हम्म? हमने किसी तरह से अपनी भौतिक इच्छाओं को दबा रखा है स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ करके, लेकिन हम इतने प्योर नहीं है कि उनके प्रति हमारा डिस्टेस्ट पैदा हो गया हो। हुँ? आज भी हम अट्रैक्ट हो सकते हैं, यही खतरा भी है।
लेकिन शुकदेव गोस्वामी ऐसे व्यक्ति की बात कर रहे हैं जो कि टोटली रिनाउंस्ड थे हर चीज़ से। ऐसा व्यक्ति किसी कहानी की प्रति जिसमें कि माखन चुराई, चुराया जा रहा हो, जिसमें गोपियों के मटके फोड़े जा रहे हो, जिसमें वस्त्र हरण हो रहा हो, ऐसी घटनाओं के प्रति कैसे अट्रैक्ट हो सकता है यदि वो साधारण घटनाएँ होती तो? ये समझने की बात है जो लोग नहीं समझते हैं। हुँ? इतने अमूल्य चीज़ को लोग कैसी कैसी बातें बनाते हैं क्योंकि वो जानते ही नहीं है। वो ये नहीं जानते हैं कि जो जो शुकदेव गोस्वामी टोटल रिनाउंस पर्सन थे, जिनको आप जानते हैं जब शुकदेव गोस्वामी जा रहे थे और उनके पीछे पीछे उनके पिता उनको रोक रहे थे, बेटा कहाँ जा रहा है? उन्होंने कहा मैं तो जंगल जा रहा हूँ, पैदा हो गया बस दैट्स इट, आपने बोला था संसार में आ जा, मैं आ गया, अब मैं जा रहा हूँ जंगल में। हुँ? तो वहाँ पर कुछ स्त्रियाँ स्नान कर रही थी तालाब में, तो बताते हैं उन स्त्रियों ने कपड़े ही नहीं पहने उनको देख के, हाँ, और पीछे से आए उनके पिताजी भागते हुए, बेटा रुको बेटा रुको, और सारी स्त्रियों ने आ, तुरंत कपड़ों से ढक लिया। हाँ, बाद में व्यासदेव पूछते हैं क्या, व्हाट इज़ दिस, क्यों ऐसा क्यों? <laughs> तब वो बताती हैं कि आपका जो पुत्र है वो स्त्री पुरुष के भेद से ऊपर है। उनको देख के ही समझ लगता ही नहीं है कि उनको ऐसा एहसास भी है कि कोई स्त्री है या कोई पुरुष है। ऐसा व्यक्ति अगर रास लीला को बता रहा है तो ये समझ लेना चाहिए कि रास लीला कितनी पवित्र चीज़ होगी, जो कि आम आदमी नहीं समझ पा रहा है, और वो बेमतलब की फजूल की बातें कर रहे हैं। तो ऐसा व्यक्ति अगर भगवान की सकट लीला बता रहे हैं, जो बड़ी साधारण सी लीला <laughs> तृणावत लीला बता रहा है, तो इसका मतलब ये लीलाएं दिव्य हैं जिसका आस्वादन शायद हम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे हृदय में अभी करप्शन है। तो बता रहे हैं कि जब मैंने उन भगवान की लीलाओं की कथा सुनी, उन लीलाओं को सुना, तो मैं आकृष्ट हो गया, मेरे जैसा व्यक्ति जिसका वर्णन उत्तम श्लोक द्वारा किया जाता है। शुकदेव गोस्वामी जैसा व्यक्ति किसी संसारिक कार्य के प्रति आकृष्ट कभी नहीं हो सकता, किंतु जब ऐसे भक्त को श्रेष्ठ विधि द्वारा आश्वस्त कर लिया जाता है तो अवश्य ही भगवान के दिव्य कार्यकलापों के प्रति आकृष्ट हो जाता है। भगवान दिव्य हैं और उसी तरह उनके कार्यकलाप भी दिव्य हैं। ओके। तत् अहं ते अभिधास्यामि महापौरुषिको भवान् यस्य श्रद्धदामाशु स्यात् मुकुन्दे मति सति। मैं उसी श्रीमद् भागवत को आपको सुनाने जा रहा हूँ जो मैंने सुनी, जिसको सुनकर मैं भी आकृष्ट हो गया, उसी श्रीमद् भागवत को सुनाने जा रहा हूँ क्योंकि आप भगवान कृष्ण के अत्यंत निष्ठावान भक्त हैं। This is the qualification of hearing. यानी कि अगेन ये ग्रंथ स्कॉलरली लोगों के लिए नहीं है जो स्कॉलरशिप चाहते हैं, जो डॉक्टरेट चाहते हैं इस ग्रंथ को पढ़ के, ये तो भक्तों के लिए है। हम्म? अब आप कहेंगे मैं तो भक्त ही नहीं हूँ तो मैं क्या करूँ? हाँ, तो आप भक्त नहीं है तो श्रद्धा से सुनिए, एटलीस्ट विश्वास और श्रद्धा से सुनिए कि मुझे भक्त बनना है।
अगर आप इस तरीके से इस भाव से सुनेंगे तो निश्चय निश्चित रूप से इस ग्रंथ को सुनकर पढ़कर आप भक्त बन ही जाएंगे, क्योंकि ये ग्रंथ ही ऐसा है। तो इसलिए भगवान गीता में बोलते हैं कि मैं, हे अर्जुन, मैं आपको ये ज्ञान इसलिए दे रहा हूं क्योंकि तुम मेरे प्रिय मित्र हो, हम्म, भक्त हो। तो उसी तरह से गीता का ज्ञान भी किसके लिए है? श्रद्धावान व्यक्ति के लिए। हम्म, क्योंकि आप भगवान कृष्ण के अत्यंत निष्ठावान भक्त हैं। जो व्यक्ति श्रीमद् भागवत को पूरे मनोयोग से तथा सम्मान पूर्वक सुनता है उसे मोक्षदायक परमेश्वर की अविचल श्रद्धा प्राप्त होती है। अविचल श्रद्धा जो हम चाहते हैं। प्रारंभ में हमारी श्रद्धा कैसी होती है? कोमल श्रद्धा कहते हैं उसको। कोमल, कोमल क्यों है? क्योंकि कई बार वो दब जाती है, फिर उठ जाती है, हाँ, डेविएट हो जाती है, हिल जाती है। कोमल श्रद्धा, लेकिन श्रद्धा है, धीरे धीरे स्ट्रांग होती है वो। जैसे एक छोटा सा अंकुरण निकलता है एक पौधे का, बीज का, तो जरा सा होता है, टेढ़ा मेढ़ा सा, उसको ऐसे हिलाओ कहीं को भी हिल जाए, लेकिन धीरे धीरे वो बड़ा होता है, उसका तना सॉलिड हो जाता है, अविचल श्रद्धा हो जाती है। तो यदि हम इसको श्रद्धा से सुनेंगे, इसमें लिखा है जो भी श्रीमद् भागवत को पूरे मनोयोग से सम्मान से सुनता है उसको ये अविचल श्रद्धा प्राप्त होगी भगवान के प्रति। प्रभुपाद बता रहे हैं कि भौतिक ज्ञान की उन्नति के लिए वैयक्तिक सामर्थ्य तथा शोध प्रवृत्ति की आवश्यकता पड़ती है। भौतिक ज्ञान, material knowledge about any field in this material world, इसमें यदि आपको ज्ञान बढ़ाना है तो बड़ा शोध करना पड़ता है, रिसर्च करनी पड़ती है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन इसके अगेंस्ट में आध्यात्मिक ज्ञान शोध से नहीं मिलता है। आध्यात्मिक ज्ञान में सारी प्रगति गुरु की कृपा पर निर्भर करती है। बहुत कुछ गुरु की कृपा निर्भर करती है। ऑब्वियसली गुरु की कृपा से काम नहीं चलेगा, केवल हमें अपना प्रयास तो करना ही पड़ेगा। तो लेकिन ये ज्ञान गुरु की कृपा से मिलता है। प्रभुपाद कह रहे हैं, गुरु प्रभुपाद कह रहे हैं गुरु को शिष्य से संतुष्ट होना चाहिए। हाँ, गुरु शुड बी सेटिस्फाइड। लेकिन कभी हमने ऐसा पूछा है कि क्या आप संतुष्ट हैं, मैं कोई गलती तो नहीं कर रहा, मैं और कैसे सेवा कर सकता हूँ या कर सकती हूँ? हम्म, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। एटलीस्ट हम इसको समझें, नज़रों से समझें, एक्टिविटी से समझें या पूछ के समझें। हम्म, तो गुरु को शिष्य से संतुष्ट होना चाहिए, तभी आध्यात्मिक विज्ञान के विद्यार्थी के समक्ष वह ज्ञान स्वतः प्रकट होगा। ध्यान रखिए, हम कितने भी नोट्स बना लें, which is very good thing, बनाना ही चाहिए, इसमें भी गुरु की प्रसन्नता ही है यदि हम बनाते हैं तो। लेकिन हम सोचें कि हम इसको पढ़ेंगे, फिर इसका टेस्ट देंगे, फिर रिसर्च करेंगे, फिर याद कर लेंगे, सब कुछ रट लेंगे, तो ज्ञान दिमाग में बैठ जाएगा, नहीं बैठेगा जब तक गुरु प्रसन्न नहीं है तो तब तक नहीं होगा। किंतु इस विधि को किसी तरह की जादूगरी नहीं मानना चाहिए। अच्छा, एक जादूगरी है, हुँ? कि जादूगर की तरह शिष्य के, गुरु शिष्य के अंदर भीतर आध्यात्मिक ज्ञान को घुसा देगा। जैसे कोई विद्युत धारा करंट पास किया जाए। प्रमाणिक गुरु अपने शिष्य को प्रत्येक बात वैदिक वांग्मय के प्रमाणों पर बताता है, यानी कि जब भी कोई बताता है तो रेफरेंस शास्त्रों से लेता है या आचार्यों का लेता है। शिष्य ऐसी शिक्षा को मात्र भौतिक न मानकर विनीत भाव से जिज्ञासा करके तथा सेवा भाव से ग्रहण कर सकता है। हुँ? जो हमने सुना था Bhagavad Gita में कि तद विधि प्रणिपातेन परिप्रश्न सेवा, यानी कि विनीत भाव से, सेवा भाव से जिज्ञासा करके ग्रहण कर सकता है, गुरु को प्रसन्न करके कर सकता है। हुँ? तो भाव यहाँ पर प्रभुपाद बता रहे हैं कि यह है कि गुरु और शिष्य दोनों को प्रमाणिक होना चाहिए। अक्सर हम डिस्कस करते हैं गुरु की क्वालिफिकेशन क्या है, करते हैं कि नहीं, लेकिन हम कभी डिस्कस नहीं करते कि शिष्य की क्वालिफिकेशन क्या है। क्या पता मैं ही एलिजिबल नहीं हूँ, इसलिए क्या फ़ायदा, बंजर ज़मीन में गुरु ने बीज डाल दिया तो बीज ही सड़ जाएगा। इसलिए गुरु और शिष्य दोनों को प्रमाणिक होना चाहिए, यथार्थ होना चाहिए। शिष्य की क्वालिफिकेशन आप जानते हैं, श्रद्धा, सेवा, जिज्ञासा, मृदुलता और बहुत सारे ये गुण हैं इंपॉर्टेंटली कि वो जानना चाहता है गुरु से, उसकी सेवा करके बेसिकली गुरु को प्रसन्न करना चाहता है। यानी कि गुरु के पास भी हम इसलिए नहीं जानते कि मुझे ज्ञान देगा, हाँ, देन ऑल्सो इसमें कोई हित है और हित के बदले में आप उसके लिए कुछ भी करने को चाह रहे हैं। जैसे हम देखते हैं कि पीएचडी करने के लिए हम कई बार पुराने ज़माने में कई कॉमेडी सीरियल आते थे, देखते थे कि किसी को पीएचडी करनी है <clears throat> तो अपने गाइड का दूध लाना है, गाइड की सब्जी लानी है, तो आप कहेंगे क्या श्रद्धा है, निष्ठावान। हम्म, हम्म, ये श्रद्धा नहीं है, क्योंकि इसमें भी उसको पता है बेटा कर लूँ किसी तरह से, दो साल तीन साल निकाल लूँ, उसके बाद तो उसका शक्ल भी नहीं देखूंगा। हाँ, वो भी सेवा कर रहा है लेकिन उसके पीछे कुछ और ही पर्पज़ है। यहाँ पर वो हृदय से गुरु को प्रसन्न करना चाहता है, बस दैट्स इट. ज्ञान भी नहीं लेना चाहता। उसका एकमात्र उद्देश्य है भगवान को, गुरु को प्रसन्न करना। ज्ञान आएगा नहीं आएगा डज नॉट मैटर, या कोई और वस्तु हासिल होगी या होगी नहीं होगी, नो, नहीं पता। श्रीमद् भागवत के व्यावसायिक वाचक, professional speaker reciters of Srimad Bhagavatam तथा छद्म भक्त जिनकी श्रद्धा एक सप्ताह के सुनने पर है। तो प्रभुपाद यहाँ इंगित कर रहे हैं भागवत सप्ताह को, जो संसार में बड़े प्रचलित है और हर कोई भागवत सप्ताह कराना चाहता है। बहुत भी घर में ऐसा हो गया जी भागवत सप्ताह करा देते हैं, हाँ, तो करने वाले कई सारे लोग हैं, उनकी अलग अलग रेट लिस्ट है। हम्म, तो यहाँ पर बता रहे हैं कि ऐसे व्यावसायिक भागवत वक्ता, व्यवसाय जिसका व्यवसाय भागवत बोलना है, बताइए कैसे वो हृदयों को परिवर्तन करेगा जिसका प्रोफेशन होगा भागवत को बोलना पैसों के लिए। हम्म, तो बता रहे कि इनसे बचने का प्रयास करना चाहिए। वे शुकदेव गोस्वामी तथा महाराज परीक्षित से भिन्न होते हैं। हम्म, वो यथार्थ प्रामाणिक गुरु शिष्य नहीं है ऐसे लोग और ऐसे बोलने वाले। बोलने वाला ठगना चाहता है और सुनने वाला भी अपने आप को ठगाना चाहता है। कैसे?
क्योंकि सुनने वाला भी चाहता है कि कुछ ऐसा बता दो जिसमें करना कुछ ना पड़े और सब कुछ हो जाए। हम्म, कोई रोक टोक मत लगाना, खाने पे, पीने पे, उठने पे कुछ ना करना पड़े, बस गुरु जी की कृपा हो जाए, बस। हम्म, उनकी फोटो टंग जाए कहीं पर और सब गुरु कृपा हो जाए। हाँ, लेकिन करना कुछ ना पड़े, कोई खाने में रिस्ट्रिक्शन ना हो, कोई पहनने में ना हो, कोई बोलने में ना हो, बस आशीर्वाद मिलता रहे। तो इसका मतलब व्यक्ति ठगना ही तो चाह रहा है अपने आप को। जैसे हम जाते हैं, हम किसी मार्केट में जाते हैं, हाँ, हम माना कुछ ब्रांड कोई कपड़ा खरीदने गए, हाँ, तो किसी ब्रांडेड शॉप में गए तो वहाँ उन्होंने बोला देखो जी पाँच हज़ार रुपये मीटर है। आपने कहा छोड़ो यार क्या करना है। आप किसी दूसरी दुकान में गए, उसने कहा देखो जी सेम ब्रांड का कपड़ा दो सौ रुपये मीटर। क्या वाह भाई वाह, दो सौ रुपये मीटर तो बढ़िया आदमी है। हुँ? वो आदमी मूर्ख है, वो अपने आप को ठगना चाहता है, इसलिए चीप वस्तु खरीदना चाहता है। इसलिए ध्यान रखिए, जो भी चीज़ बहुमूल्य है उसकी कीमत तो अदा करनी ही पड़ेगी। यहाँ पर कीमत है हमारी तपस्या, हमारी श्रद्धा, हमारी सेवा, ये तो लेनी ही पड़ेगी, इतना तो करना ही पड़ेगा। और इस तरह के व्यावसायिक प्रोफेशनल रिसाइटर से बचना पड़ेगा। सिंपली बिकॉज मेरे घर में मैं टीवी ऑन करता हूँ और चैनल, एक चैनल आ जाता है, उस चैनल में बहुत सारे प्रवचन आ जाते हैं, तो चलो मॉर्निंग को शुभ बनाएं और सुन लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। कई लोग कहते हैं ठीक है प्रभु जी भागवत ही तो बोल रहा है, बोल तो भागवत ही रहा है ना। और जीव गोस्वामी बोलते हैं अरे भैया दूध को अगर सांप ने टच करके चला गया तो आप कहोगे दूध ही तो है ना, पी लीजिए, हम पियेंगे? नहीं पियेंगे, क्योंकि सांप ने उसको टच कर लिया है। इसी प्रकार से भागवत जो बोल रहा है उसने उसका अर्थ को ही बदल दिया है, उसने उसको पर्पस को ही बदल दिया है, उसके हृदय में ही करप्शन है। हाँ, कैसे हमारे हृदय में परिवर्तन लाएगा? तो ये यहाँ पर बताया जा रहा है कि कौन उसका वक्ता है, कौन श्रोता है। यथार्थ श्रोता बनना चाहिए। इसलिए जो भी आदर्श वाचक या आदर्श श्रोता रूप रूप शुकदेव गोस्वामी तथा महाराज परीक्षित के पदचिन्हों का अनुसरण करता है, निसंदेह उन्हीं की तरह मोक्ष प्राप्त करेगा। हम्म? महाराज परीक्षित को केवल श्रवण के द्वारा मोक्ष मिल गया, केवल श्रवण के द्वारा। और शुकदेव गोस्वामी केवल प्रवचन करके यानी कि कीर्तन करके मोक्ष को प्राप्त कर, कर दिए। ये नवधा भक्ति में एक एक कार्य है, नौ नौ तरीके हैं, नौ में से एक है श्रवण और एक है कीर्तन। तो दोनों ने केवल एक ही प्रोसेस किया, उन्होंने श्रवण किया, उन्होंने कीर्तन किया और एक्सीलेंस को प्राप्त किया। पद्म पुराण में बताते हैं, देखिए गौतम मुनि ने महाराज अम्बरीश को सलाह दी कि वो शुकदेव गोस्वामी द्वारा श्रीमद् भागवत के पारायण को नियमित रूप से सुने। हम्म? गौतम मुनि ने अम्बरीश महाराज को बताया कि ये जो शुकदेव गोस्वामी द्वारा श्रीमद् भागवत है, श्रीमद् भागवत के पारायण को नियमित रूप से सुने। यहाँ इसकी पुष्टि हुई, महाराज अम्बरीश ने श्रीमद् भागवत को आदि से अंत तक उसी रूप में सुना जैसा शुकदेव गोस्वामी ने बोला। अतएव जिसकी रुचि भागवत में है उसे चाहिए कि एक अंश यहाँ से एक अंश वहां से पढ़कर या सुनकर खिलवाड़ ना करे, अभी तो सिस्टमेटिकली उसको सुने, क्रम वाइज, क्रम वाइज पढ़े और क्रम वाइज सुने। ये नहीं आज ये जहाँ से चला दिया चैनल, आज वहाँ से चला दिया।
सीक्वेंशियली उसको सुने और पढ़े, खिलवाड़ ना करे। अभी तो वह महाराज अम्बरीश अथवा महाराज परीक्षित जैसे महान राजाओं के पद चिन्हों का अनुसरण करे और उसे सुखदेव गोस्वामी के किसी प्रमाणिक प्रतिनिधि से ही सुने। तो ये है कुछ तरीके हैं, कुछ कायदे कानून हैं। हम लोग मैथमेटिक्स भी पढ़ते थे, साइंस भी पढ़ते थे, तो चैप्टर बाई चैप्टर पढ़ते थे। कभी ऐसा आपने किया कि चलो मैडम आखिरी का चैप्टर पहले पढ़ दो, मैडम कहेंगी आखिरी का तभी तो समझ में आएगा जब पहले का समझ में आएगा, आखिरी कैसे समझ में आ जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि आदमी जो है आध्यात्म में आ रहा है, कोई चलो भागवतम पढ़नी है, प्रभु जी ने बोला है, चलो जी तोता इस पेज पेज को निकालो, कौन सा पेज पढ़ा जाए, हुँ? ऐसा खुला एक पेज निकाला, चलो यहीं से पढ़ना शुरू करते हैं। वैसे टीवी खोला, चलो इनकी सुन लेते हैं, आज इनकी सुन, आज ये शास्त्री जी हैं, आज ये पुरोहित जी हैं, आज इनकी सुनते हैं। तो इस प्रकार से सुनने और पढ़ने को मना किया जा रहा है। बोला जा रहा है प्रमाणिक गुरु शिष्य की परंपरा में नियमित रूप से, क्रम रूप से, सिस्टमेटिकली इसको पढ़ना और सुनना चाहिए, तभी इसका लाभ मिलेगा। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।